हेलो फ्रेंड्स, आज मैं shahi paneer बना रही हूँ। इसके लिए मैंने 200 ग्राम पनीर ऐसे कट कर लिया हुआ है। यहाँ पे मैंने काजू लिया हुआ है, थोड़ा सा magaj Dana है और ये अदरक है, लहसुन है और ये खड़े गरम मसाले हैं। इसमें मैंने इलायची, लौंग, दालचीनी लिया हुआ है। यहाँ पे मैंने दो तीन चम्मच ऐसे घुमा के मैंने यहाँ पे फेंट के मैंने दही भी ली हुई है। दो बड़ा इसमें टमाटर है, दो प्याज है और दो मिर्ची है। और ये मलाई है जो घर में आता है ना दूध, उसकी मलाई है ये। अब गैस को ऑन करेंगे और इसको गर्म होने देंगे। ये गर्म हो गया। अब इसमें दो चम्मच के करीब तेल डालेंगे। इसको ऐसे घुमा लेते हैं जिससे जल्दी गर्म हो जाएगा। इसमें इन खड़े मसालों को पहले डाल देंगे और चटकने देंगे। उसके बाद मिर्ची और प्याज इसमें डाल देंगे। इसको भी दो मिनट के लिए ऐसे चला लेना है पहले। उसके बाद इसी में मैं ये जो अदरक लहसुन है वो भी डाल दूँगी। इसको भी चला लेते हैं। उसके बाद टमाटर, उसके बाद बीच में ऐसे थोड़ा कर दें। उसके बाद इसमें magaj Dana और काजू को डाल दें और थोड़ा सा फ्राई कर लें इस तरह से। उसके बाद पूरे में मिला दें। अब मैं यहाँ पे एक चम्मच के करीब नमक डालूँगी, जिससे सारा मसाला जल्दी से पक जाएगा, टमाटर भी जल्दी गल जाएगा। इसको मैंने चला लिया ऐसे। उसके बाद ढक देंगे दो मिनट के लिए। तब तक मैं यहाँ पे मसाला तैयार करती हूँ। इसके में, इसमें मैंने हाफ़ टी स्पून जीरा, हाफ़ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर डाला है इसमें, हाफ़ टी स्पून धनिया पाउडर, हाफ़ टी स्पून मैंने यहाँ पे मसाला लिया हुआ है paneer masala, और मैं यहाँ पे ये kashmiri Lal mirch इसमें ऐड करूँगी हाफ़ टी स्पून। हाफ़ टी स्पून मैं यहाँ पे काली मिर्च लूँगी और थोड़ी सी हल्दी यानी हाफ़ टी स्पून। इसको थोड़ा सा पानी में डाल के ऐसे मिला लेते हैं। इस तरह मिला लेने से मसाला जलेगा नहीं। चेक करते हैं, ये देखिए मसाला भी गल चुका है अच्छे से। अब इसको यहाँ पे गैस बंद करेंगे और इसको ठंडा कर लेंगे। ये ठंडा हो गया है। अब एक ग्राइंडर जार में ट्रांसफ़र करेंगे इसको।
उसके बाद पीस लेंगे। ये मैंने पीस लिया है। यहाँ से आपको अच्छे से पीसना है आपको। अब यहाँ पे दो चम्मच फिर से तेल डाल, डालेंगे इसमें। आप यहाँ पे बटर भी डाल सकते हैं। ये मैंने दो चम्मच के करीब तेल लिया। अब मैं थोड़ा सा इसमें पंच फोरन ऐड करूँगी। आप जीरा भी यहाँ पे डाल सकते हैं। उसके बाद जो ये मसाला मैंने तैयार करके रखा हुआ था ना, उसको मैं पहले डालूँगी इसमें और दो मिनट के लिए इसको पहले भून लूँगी। ये जो पानी बचा था ना, वो मैंने इसमें डाल दिया। उसके बाद ये वाला जो बैटर है, इसको डाल दें। यहाँ पे आप छान के भी ले सकते हैं। मैंने नहीं छाना है। अगर अच्छा से पिस जाए तो आप नहीं छाने, अगर नहीं अच्छा से पिसाया है तो आप इसको छान लें, क्योंकि इसमें बाद में लौंग और इलायची वाला थोड़ा थोड़ा रह जाता है टुकड़ा, तो मुँह में आता है तो अच्छा नहीं लगता है। अब ये जो मलाई है इसको मैं ग्राइंडर जार में एक बार घुमा लूँगी। उसके बाद यहाँ पे मैं दही ऐड करूँगी। उसके बाद इसको एकदम लगातार चलाते रहना है और आँच को एकदम कम करके रखना है, नहीं तो ये दही जो है ना वो फट भी सकती है। अब फटने के बाद बहुत टेस्ट ख़राब आ जा, आ जाता है। इसको अच्छी तरह से चलाना है जब तक बॉयल नहीं आ जाए। अब मैं इसमें ये जो मैंने ग्राइंड करके रखा हुआ था ना मलाई, उसको मैंने इसमें डाल दिया। मैंने यहाँ पे दो चम्मच के करीब लिया हुआ है। आप इसकी क्वांटिटी थोड़ी बढ़ा भी सकते हैं। अगर आपके पास अमूल है, अमूल क्रीम, तो वो भी डाल सकते हैं इसमें। अब इसको ढक देंगे, नहीं तो सभी जगह ये मसाला पड़ जाएगा। ये देखें, चारों तरफ से ये तेल ऐसे छोड़ दिया है। आँच यहाँ पे हाई रखें। यहाँ पे मैंने हाफ टी स्पून के करीब चीनी भी मिलाई हुई है, इसको भी अच्छे से मिला दें और आँच को हाई पे ही रखें, तभी ये पिघलेगा। जो इसमें जो मैंने डाला ना मलाई, तभी वो पिघलेगा। इसको चलाते रहें। अब मैं इसमें पनीर डालूँगी। इसको भी अच्छी तरह से चला लेते हैं पहले। मैं इसमें एक कप के करीब पानी भी ऐड कर रही हूँ। अगर आपको मसाला ज़्यादा थिक लग रहा है तो थोड़ा सा और पानी आप डाल सकते हैं। मैं तो इतना ही डाल डाल रही हूँ।
अब इसको भी दो मिनट के लिए ढक देंगे। दो मिनट हो गया है, आइए चेक करते हैं। ये रेडी है। अब मैं इसमें धनिया पत्ता ऐड करूँगी, कस्तूरी मेथी थोड़ा सा। उसके बाद मैंने थोड़ा सा घिस के यहाँ पे रख लिया हुआ था ये पनीर। इसको डालने से बहुत अच्छा लगता है, इसकी जो ग्रेवी जब बनती है ना तो ये बहुत अच्छा लगता है। और थोड़ा सा मैंने बचा भी लिया है गार्निशिंग के लिए। अब गैस को बंद करते हैं। आइए इसकी प्लेटिंग आपको दिखाती हूँ। ये देखिए, इस पर मैं इसी इसी से गार्निश करूँगी। ये देखिए, अगर आपको अच्छी लग।